आदर्निय प्रधान मंत्री जी, उत्तर प्रदेश के आदर्निय मुख्य मंत्री जी, आदर्निय राज्यपाल महोदया, देश के आज विद्यमान सभी पंथ सम्प्रदायों का प्रतिनी धित्व करने वाले हमारे संत रुशी आचार्य गण और समाज के सब स्थरों का प्रतिनी धित्व करने वाले निमंत्रित महानुभाओ, आज का आनंद शब्दों में वरणनाती थे, और उसके वरणन करने का प्रयास इसके पहले के वक्तवयों में अच्छा हो गया है, ये भी बता दिया गया है और हम जानते भी है, कि आज अयोध्या में राम लला के साथ भारत का स्व लवट के आया है, और संपूर्ण विश्व को त्रासदी से राहत देने वाला एक नया भारत खड़ा होके रहेगा, इसका प्रतीक आज का कारिक्रम बन गया है, ऐसे समय में आपके उत्सा का, आपके आनंद का वरणन कोई नहीं कर सकता, हम यहाँ पर अनुभो कर रहे हैं, पूर्ण देश में यही वातावरण है, छोटे-छोटे मंदिर के सामने दूर दर्शन पर इस कारिक्रम को सुनने वाले, हमारे समाज के करोडो बंधू, वहाँ पहुच ना पाए, ऐसे घर-घर के अमारे नागरिक सज्जन, माता भगिनी, सब भाव विवहोर है, सब में आनंद है, सब में उत्साह है, और ऐसे समय में जोश की बातों में थोड़ी सी होश की बात करने का काम मुझे ही दिया जाता है, आज हमने सुना कि इस प्राण प्रतिष्ठा महुत्सों में, पधारने के पूर्व, प्रधान मंत्री जी ने कठोर वरत रखा, जितना कठोर वरत रखने को कहा था, उससे कई गुना अधिक कठोर वरताचरण उन्होंने किया, मेरे पुराना उनसे परिचे है, मैं जानता हूँ, वो तपस्वी है ही, परन्तु, वो अकेले तब कर रहे हैं, हम क्या करेंगे, अयोध्या में रामलला आये, अयोध्या से बाहर क्यों गए थे, रामायन में क्यों गए थे बाहर, तो अयोध्या में कलह हुआ, अयोध्या उस पुरी का नाम है, जिसमें कोई द्वंद्व नहीं, जिसमें कोई कलह नहीं, जिसमें कोई दिविदा नहीं, वो हुआ चौदा वर्ष वर्वास में गए वो सब ठीक होने के बाद दुनिया के कलह को मिटा के वापिस आए आज रामलला वापस फिर से आए है पास्तो साल के बाद जिनके त्याग तपस्या प्रयासों से ये सोने का दिन आज हम देख रहें सुवर्ण दिवस देख रहें उनका स्मरण प्रान प्रतिष्ठा के संकल्प में हम लोगों ने कहा आपने सुना होगा स्मरण किया उनकी तपस्या को उनके त्याग को उनके परिश्रम को शतबार सहस्तरबार कोटिबार नमन है रामलला के यहां इस युग में आज के दिन फिर वापस आने का इतिहास जो जो श्रवन करेगा वो राष्ट्र के लिए कर्मप्रवन होगा और उसके राष्ट्र का सब दुखदैन्य हरन होगा ऐसे इस इतिहास का सामर्थ है परवन्तु उसमें हमारे लिए कर्तवयका आदेश भी है प्रधान मंत्री जी ने तब किया अब हमको भी तब करना है राम राज्या आने मला है वो कैसा था दैही का दैवी का भौतिका तापा राम राज नहीं कहुई बाप वापा सब नरकरही परस्पर प्रीती चलही स्वधर्म निरतश्रुती नीती सब निर्दंभ धर्म रतपुनी नरु अरु नारी चतुर सब गुनी सब गुनग्य पंडित सब ग्यानी सब कृतज्या नहीं कपट सयानी राम राज्य के सामान्य नागरीकों का जो वरणन है हम भी इस गवरों में भारत वर्ष की संताने हैं कोटी कोटी कंठ उसका जैगान करने वाले हमारे हैं हमको इस प्रकार के विवार को रखने का तप आचरन करना पड़ेगा हमको भी सारे कलह को विदाई देनी पड़ेगी छोटे छोटे परस पर मत रहते हैं छोटे छोटे विवाद रहते हैं उसको लेकर लड़ाई करने की आदा छोड़ देनी पड़ेगी आखिर है क्या यह बात बताई वो सामान्य नागरिक कैसे थे निर्दंभ प्रामाणिक्ता से आचरन करने वाले केवल बाते करने वाले नहीं और बाते करके उसका अहंकार पालने वाले नहीं थे काम करते थे आचरन करते थे और अहंकार नहीं था ऐसे वो थे और धर्म रत थे याने क्या थे इस पर कषिन भाषा में प्रवचन बहुत लंबा हो सकता है लिकिन थोड़े में धर्म के जो चार मूल्य जिनकी चोखट पर धर्म है ऐसा श्रीमत भागवत में बताया है सत्य हमारे लिए युगानुकूल आचरन क्या है तो सत्य कहता है कि सब घटों में राम है ब्रह्म सत्य है वही सर्वत्र है तो हमको यह जानकर आपस में समन वैसे चलना होगा क्योंकि हम चलते हैं सब के लिए चलते हैं सब हमारे हैं इसलिए हम चल पाते हैं और इसलिए आपस में समन्वें रखकर व्यवार करना ये धर्म का पहला जो पहरे सत्य उसका अचरण है करुणा दूसरा कदम है उसका अचरण है सेवा और परोपकार सरकार की कई योजनाएं गरिबों को रहत दे रही सब हो रहा है लेकिन हमारा भे करता है यह सब समाज बांदो हमारे अपने बंदु है तो जहां हमको दुख़ दिखता है, पिड़ा दिखती है, वहां हम दोड़ जाए सिवा करे, दोनों हाथों से कमाए अपने लिए न्यूनतम आवश्चक रखकर बाकी सारा वापस दे सिवा और परोपकार के माध्यम से, ये करुणा का अर्थ आज है शुचिता पर चलना है, यहने पवित्रता होनी चाहिए, पवित्रता के लिए सैयम चाहिए अपने को रोकना है, सब अपनी इच्छा है, सब अपने मत, सब अपनी बाते ठीक होंगी ही ऐसा नहीं, और होगी तो भी अन्यों के भी मत है, अन्यों की भी इच्छा है है और इसलिए अपने आपको सह्यम में रखते हैं तो सारी पृत्वी सब मानवों को जीवित रखेगी कांदी जी कहते थे अर्था इस इनफ फॉर एवरिवन्स नीड पट इट कैनाट साइश्पाई एवरिवन्स ग्रीड तो लोब नहीं करना सह्यम में रहना और अनुशासन का पालन करना अपने जीवन में अनुशासित रहना अपने कुटुम्ब में अनुशासन रहना अपने समाज में अनुशासन रहना सामाजिक जीवन में नागरिक अनुशासन का पालन करना भगिनी निमेदिता कहती थी कि स्वतंत्र देश में नागरिक सम्वेदना रखना और नागरिक अनुशासन का पालन करना यही देशभक्ति का रूप है इससे जीवन में पवित्रता आती है और तपस का तो मूर्तिमान उदारन आपके सामने आज दिया गया व्यक्तिकर तपस तो हम करेंगे सामुहिक तपस क्या है संगच्छद्वम संवदद्वम संवो मनावसी जानता हूं हम साथ चलेंगे बोलेंगे आपस में उसमें से एक सामतिका संवाद निकालेंगे एक कही भाषा बोलेंगे वो वाणी मन मचन कर्म समन्मित होगा और मिलके चलेंगे अपने देश को विश्व गुरु बनाएंगे यह तपस हम सब को करना है पास्सों वर्षों तक अनेट पीडियों ने लग कर परिश्रम करके प्राणों का बलिदान देके खून पसीना बहा कर आज ये आनंद का दिन सारे राष्ट्र को उपलब्द करा दिया उन सब के प्रति हमारे मन में कृतग्यका है मैं यहां बैठता हूं तो मेरे मन में विचार आता है कि मुझे बिठाया मैंने क्या किया वो तो जो उन्होंने किया उसका प्रतिनी धी भी मुझे बनाया गया है उस प्रतिनी धी के नाते मैं ये अवदान स्विकार करता हूं और उनी को अरपन करता हूं परन्तु उनका ये वरत हमको आगे लेके जाना है जिस धर्मस्ठापना विश्व में करने के लिए राम का उतार हुआ था उस धर्मस्ठापना को अनुकूल स्थिति अपने आचरण में अपने जेश में उत्पन करना यह अपना करतव्य बनता है राम लडा आये हैं हमारे मन को आलादित करने के लिए, उत्सा ही करने के लिए, प्रेरणा देने के लिए, साथ साथ इस कर्तव्यकी याद दिलाकर उसमें कृति प्रवण करने के लिए आये हैं, उनका आदेश सर पे लेके हम यहां से जाएं, सब लोग तो यहां आने ही सकें, लेकिन वो सुन रह देख रहे अभी इस इक्षन से इस व्रत का पालन हम करेंगे तो मंदिर निर्मान पूरे होते होते विश्वगुरु भारत का निर्मान भी पूरा हो जाएगा इतनी क्षमता हम सब की है इसका मैं एक बार स्मरण देता हूँ आप सब को धन्यवाद देता हूँ और मेरे चार शब्द समाथ तका